क्रिकेटर के फैंस की दुनिया भर में कमी नहीं होती है, लेकिन करियर के शुरुआती दिनों में उन्हें मैदान के अंदर और बाहर दोनों जगह संघर्ष करना पड़ता है। भारत के पूर्व कप्तान सौरव Ganguly भी इससे अछूते नहीं रहे। दादा के नाम से लोकप्रिय सौरव को मैदान के बाहर अपने प्यार के लिए भी बहुत संघर्ष करना पड़ा था। सौरव की लव स्टोरी किसी रोमांटिक फिल्म से कम नहीं है। कोलकाता के बोहाल में सौरव और डोना पड़ोसी थे। पहले उनके परिवार के व्यावसायिक संबंध थे, लेकिन बाद में किसी कारणवश इनके संबंध बिगड़ गए थे। सौरव और डोना बचपन से ही एक दूसरे को चाहने लगे थे। डोना ओडिशा की नृत्यांगना है और सौरव के परिजनों को उसकी यह बात बिल्कुल पसंद नहीं थी। परिजनों के विरोध के बावजूद इनका प्यार बढ़ता रहा। सौरव बचपन में परिजनों से झूठ बोलकर स्कूटर से डोना के स्कूल जाया करते थे, जबकि डोना भी सौरव को खेलते हुए देखने के लिए मैदान पर जाती थी। जैसे जैसे दोनों बड़े होते गए, इनका प्यार बढ़ता गया। उन्नीस सौ छियानवे में सौरव Ganguly ने इंग्लैंड दौरे पर इंटरनेशनल डेब्यू किया। इस दौरे पर जाने से पहले सौरव ने डोना से शादी के लिए प्रपोज किया था। गांगुली इस दौरे पर स्टार बनकर उभरे थे और उनकी लोकप्रियता में ज़बरदस्त इजाफा हुआ था। इंग्लैंड दौरे से लौटने के बाद सौरव और डोना ने परिजनों को बताए बिना 12 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में कोर्ट मैरिज कर ली। हैरानी की बात यह थी कि इस मामले में गोपनीय रखने के लिए यह सारी प्रक्रिया गांगुली के एक दोस्त के घर पर हुई थी। कुछ समय बाद जब दोनों के परिजनों को यह बात पता चली तो हड़कंप मच गया। दोनों को समझाने की काफ़ी कोशिश की गई, लेकिन जब ये दोनों अड़े रहे तो परिजनों ने हथियार डाल दिया। इसके बाद परिजनों के सामने एक बार फिर उनकी शादी हुई। 21 फरवरी उन्नीस सौ संतानवे में परिजनों की उपस्थिति में इनकी दोबारा शादी हुई। 2001 में सौरव और डोना के घर एक नन्ही परी सना का जन्म हुआ। सौरव ने क्रिकेट को अलविदा कहने के बाद कमेंट्री में हाथ आजमाए और फिर Bcci की सलाहकार समिति में शामिल हुए। वे अब बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में क्रिकेट प्रशासन की फील्ड में उतर चुके हैं। वहीं डोना का डांस के प्रति प्यार आज भी कायम है और उन्होंने इसकी एक एकेडमी भी खोली है। तो कैसी लगी आपको ये कहानी? अगर अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।